जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Sanchit Saxena और आज मेरे सामने यहाँ पे दो रेनो की गाड़ियां खड़ी हुई हैं, जिसमें अगर मैं बात करूं ना भाई, एक गाड़ी इंडिया की सबसे अफोर्डेबल एमपीवी व्हीकल है जो कि है रेनो की ट्राइबर, सेवन सीटर में आती है और इसके साथ फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग मिलती है। यहीं पे दूसरी गाड़ी जो मेरे सामने खड़ी है ये है रेनो की Kiger, इंडिया की सबसे affordable compact SUV with four star safety rating. भाई यहाँ पे आज हम क्या करने वाले हैं, आर एक्स ई वेरिएंट मेरे सामने खड़ा है, Base Variant जो कि इस Kiger पोर्टफोलियो में आता है। यहीं पे ट्राइबर पे आर एक्स ई वेरिएंट, दोनों पे Base Variant हमने आमने सामने रखे हैं। प्राइस में अगर मैं बात करूँ ना, देखो एक्स शोरूम में टेंटेटिवली सोलह हजार रुपए महंगी आपको रेनो की Kiger दिखेगी और ऑन रोड आते आते उन्नीस हजार पांच सौ रुपए, साढ़े उन्नीस हजार का फर्क आपको देखने को मिलेगा। तो आज इस वीडियो में हम करने क्या वाले हैं भाई, इन दोनों गाड़ियों के ना प्राइस में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो किस टाइप के बंदे को कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए ये चीज आज हम देखेंगे। इसके साथ थोड़ा बहुत स्पेस के बारे में भी बात करेंगे, किसमें क्या है, किसमें क्या एड ऑन एडवांटेजेस है, ये भी हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले आपको मैं एक चीज बिल्कुल क्लियर करता हूं भाई, पीस ऑफ माइंड। ये जो दोनों गाड़ियां खड़ी है ना, यहाँ पे सात साल डेढ़ लाख किलोमीटर की हमें एक्सटेंडेड वारंटी मिलती है, एकदम पीस ऑफ माइंड। दूसरा, अगर आप सोचो कि भाई हो सकता है रेनो की गाड़ियों में मेंटेनेंस महंगा है, सर्विस महंगी है, तो भी भाई रेनो के पास में सॉल्यूशन है। क्या सॉल्यूशन है? आपको मिलता है एएमसी, एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट, आपको मिलता है आठ साल अस्सी हजार किलोमीटर तक का। फायदा क्या हो रहा है, जो कि नॉर्मल होती है ना पीरियोडिक मेंटेनेंस सर्विस एक साल दस हजार की, वही शेड्यूल है इनका भी, लेकिन वो सारा का सारा आपका कवर होगा बेस्ड ऑन अगर आपने डे वन से ये सारी चीजें ले ली तो। अब लेने की बात आ रही है गाड़ी की, कहां से लें, ये है दोनों की दोनों गाड़ियां खड़ी हुई एक्टिव रेनो Ghaziabad के अंदर, रेनो का एक ऑथराइज शोरूम। तो कुछ भी आपका डाउट आ रहा है ना रिलेटेड टू डील या वेटिंग पीरियड, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर से आप वहां पे जाके बात कर सकते हो। तो अब फटाफट देर नहीं करते, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेनो की Kiger में। भाई रेनो Kiger में अगर आप साइड से देखो ना, आपको गाड़ी की लेंथ 3991 mm दिखेगी, बस 1 mm ज्यादा है। आप ये देखो जो बेलिनो आती है 3990 mm की आती है। भाई बेलिनो जितनी Renault Triber आती है वो भी सेवन सीटर, और यहीं Renault Kiger आप देख रहे हो एक mm ज्यादा है। यहीं आप गाड़ी की चौड़ाई देखो तो Renault Kiger की चौड़ाई है 1750 mm। भाई गाड़ी की चौड़ाई Kiger की ज्यादा है और ट्राइबर में 1739 mm की हमें देखने को मिल रही है। यहीं पे आप हाइट देखो, ट्राइबर के अंदर एक प्लस पॉइंट है भाई, इसकी हाइट अच्छी है, 1643 mm की हाइट है। ट्राइबर में आप ऊपर का पार्ट देख रहे हो, सेकंड रो से ऊपर का ये एक ना हम्प निकला हुआ है, जिसकी वजह से थर्ड रो पे काफी बेटर कन्वीनियंस हमें देखने को मिल रही है। इसके साथ बात करते हैं Renault Triber में फ्रंट की। तो दोस्त फ्रंट का जो ट्रैक है आप यहाँ पे सामने देख पा रहे हो ट्राइबर के सेंटर में, इसका जो ट्रैक है 1547 mm है, जिसकी वजह से अंदर चार बंदे, तीन बंदे काफ़ी अच्छे कंफर्टेबली बैठ पाएंगे, राइट। तो फ्रंट और रियर ट्रैक ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है और रेनो Kiger में ग्राउंड क्लियरेंस 23 mm ज़्यादा देखने को मिलती है। रेनो Kiger की ग्राउंड क्लियरेंस आती है 205 mm, यहीं Renault Triber की 182 mm हमें देखने को मिल रही है। ये हुआ। अब मैं आपको गाड़ी का एक बार स्पेस दिखाता हूँ, देखते हैं क्या-क्या फ़र्क है। और आप एक चीज़ नोट और करोगे, Renault Triber के अंदर एक एमयूवी होने की वजह से इसका जो फ्रंट का बॉनेट है ना, वो हमें बिल्कुल छोटा देखने को मिल रहा है। आप ये देखो, लंबाई दोनों गाड़ियों की सेम है, ये फ्रंट का बॉनेट बस इतू सा है, ये देख रहे हो, छोटा बॉनेट, स्पेस केबिन के अंदर ज्यादा अच्छा स्पेस, ये इसमें एक प्लस पॉइंट है। यहीं पे आप आ जाओ Renault Kiger में, आपको एक लॉन्ग बॉनेट हुड देखने को मिल रहा है और अंदर केबिन में फाइव सीटिंग है, ऑब्वियस है फाइव सीटर कार है, तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। अब मैं चलता हूँ Renault Kiger में, बैठता हूँ पहले और आपको स्पेस दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, कुछ इस तरीके से फैब्रिक सीट्स हमें देखने को मिल रही हैं। ये है स्पेस, इसमें स्टीयरिंग में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, ट्राइबर में भी Kiger में भी। और ये कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है, म्यूजिक सिस्टम कुछ नहीं, बिल्कुल बेसिक चीजें हमें देखने को मिल रही है। और चलाने का तरीका ये है, तो फाइव फीट टेन इंचेस मेरी हाइट है, इजीली मैं इस गाड़ी का हुड देख पा रहा हूँ, राइट। ये मेरा सिटिंग पोस्चर है। यहीं पे Renault Triber देख लेते हैं एक बार। Renault Triber कुछ इस तरीके से हमें देखने को मिल रही है। यहाँ अगर मैं बात करूं, सेम इस तरीके से स्टीयरिंग की पोजीशन है और ये है मेरी ड्राइविंग सीट। तो एक चीज आप नोट करोगे, Renault Kiger के अंदर एडजस्टेबल हेडरेस्ट थे, इसके अंदर एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं है, करेक्ट, ये चीज है। और ये आप यहाँ पे देख सकते हो हेडरूम, ठीक है, डिसेंट हेडरूम दोनों गाड़ियों के अंदर हमें देखने को मिल रहा है, राइट। अब चलते हैं सेकंड रो के अंदर रेनो की Kiger के अंदर। सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर रखी है। एक चीज और है, टायर्स में अगर मैं बात करूं, इसके अंदर 16 इंचेस की हमें टायर प्रोफाइल देखने को मिल रही है और यहीं Renault Triber में हमें 14 इंचेस की टायर की प्रोफाइल देखने को मिल रही है, करेक्ट। फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक दोनों गाड़ियों में आ रहे हैं। एबीएस, ईबीडी, ब्रेक असिस्ट, ये सारे स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर हमें देखने को मिल रहे हैं। अब सेकंड रो पे आ जाओ, तो ये है यहाँ पे सेकंड रो, आप देख सकते हो नी रूम काफी अच्छा एम्पल अमाउंट का नी रूम है। इसके साथ में हेडरूम, ये कुछ यहाँ पे हेडरूम है और मैनुअली अप एंड डाउन करने के लिए पावर विंडोज, मैनुअली विंडोज दे रखी है, करेक्ट। एडजस्टेबल हेडरेस्ट हमें फ्रंट में देखने को मिलता है, पीछे हमें नॉर्मल प्लेन मतलब बिना एडजस्टेबल वाला हेडरेस्ट देखने को मिल रहा है। अब Renault Triber पे चलते हैं, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ये मेरा सिटिंग पोजीशन है। आप यहाँ पे देखो कि सीट को मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर पा रहा हूँ। यस, एडजस्टेबल हेडरेस्ट हमें देखने को मिल रहे हैं। सेकंड रो और थर्ड रो में एडजस्टेबल हेडरेस्ट हमें देखने को मिल रहे हैं। और ये है पोजीशन, काफ़ी अच्छा मैं कंफर्टेबल यहाँ पे बैठा हूँ। सीट आगे पीछे हो सकती है, ये एक एडवांटेज है गाड़ी में, तो ये इस तरीके से मैं कर सकता हूँ। सेम इस साइड की भी सीट राइट और लेफ्ट की दोनों की मैं आगे पीछे कर सकता हूँ। ये एक गाड़ी में प्लस पॉइंट लग रहा है, तो लॉन्ग रूट पे कोई दिक्कत ऐसी नहीं होने वाली। अब अगर आपको थर्ड रो पे जाना है तो वन टच टम्बल है, ये किया और ये यहाँ से आप वन टच टम्बल यूज करके पीछे जा सकते हो। और Renault Triber के अंदर जो चार्जिंग का स्पेस है वो हमें सिर्फ और सिर्फ आगे देखने को मिल रहा है। आपको जल्दी से मैं दिखा देता हूँ। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, गियर लीवर के आगे ये कुछ यहाँ पे स्पेस 12 वोल्ट के चार्जिंग का दिख रहा है। यहीं पे Renault Kiger पे आए तो Renault Kiger में हमें चार्जिंग का स्पेस आगे भी देखने को मिल रहा है और सेकंड रो पे भी देखने को मिल रहा है। तो थोड़ा प्रैक्टिकल ऑप्शन आपके लिए Renault Kiger बन सकता है अगर आप रेगुलर फैमिली के साथ ट्रेवल करते हैं तो। फाइनल वर्डिक्ट की बात करते हैं तो भाई सबसे पहले अगर मैं बात करूं Base Variant, यार देखो दोनों गाड़ियों के Base Variant है, लेकिन Renault Triber, पहले Renault Triber पे चलते हैं। अगर आप ऐसे बंदे हो, आप एक बजटेड प्राइस में सेवन सीटर लेना चाहते हो गाड़ी, जनरली आप सिटी में ट्रेवल करते हो या टीयर टू सिटी में कभी कभार जाते हो, साथ ही साथ मिक्स रनिंग है आपकी, सिटी भी हाईवे भी, तो Renault Triber एक आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि आपको सेवन सीटर मिल रहा है और जैसा मैंने आपको वीडियो में दिखाया ना, इसकी पीछे की हाइट, हाइट इसकी ज्यादा होने से थर्ड रो पे भी ना एक एडल्ट बंदा कंफर्टेबली बैठ सकता है। कंफर्टेबली बोले तो 100-150 किलोमीटर की अगर जर्नी है तो यस वो कंफर्टेबली कर सकता है, अदरवाइज बीच में थोड़ा स्ट्रेच लेके बॉडी को स्ट्रेच करके हम आगे चल सकते हैं। साथ ही साथ Renault Triber में मेरे को जो अच्छी बात लगी वो लगी कि इसके Base Variant से प्रोजेक्टर लैंप आपको देखने को मिल रहे हैं, लाइट का विजिबिलिटी का थ्रो काफी अच्छा Renault Triber में मेरे को देखने को मिला। दूसरा अगर मैं बात करूं, आप अंदर देखें तो चार्जिंग के पॉइंट कन्वीनियंस है, सीट्स थोड़ी अच्छी कंफर्टेबल है, तो ये चीज है। और सबसे मजेदार बात, फ्लेक्सी सिटिंग ऑप्शन जो Renault Triber का आ रहा है ना, ये एक आपके लिए बहुत अच्छा अच्छा फीचर साबित हो सकता है अगर आप मल्टीपर्पज के लिए गाड़ी ले रहे हो। मतलब हो सकता है आपका कोई छोटा मोटा काम हो जिसके लिए मतलब आपको क्या है बूट स्पेस अच्छा चाहिए हो, कोई कपड़ों का काम हो सकता है या कोई एसेसरी का बिजनेस हो सकता है, तो फैमिली के साथ जब आप जा रहे हो थर्ड रो को आप लगा दो, अदरवाइज जब आप कभी आप नॉर्मल अपने पर्सनल काम के लिए जा रहे हैं तो थर्ड रो को आप निकाल के बैग में पैक कर सकते हैं। तो एक चीज ये मेरे को अच्छी लगी। और जिस प्राइस में ये कार आ रही है, हार्डली आप मान के चलो पच्चीस हजार रुपए के आसपास की एसेसरी आप लगाओगे, आपको एक complete full value for money package बन जाएगा। तो डेफिनेटली Renault Triber आप अब कंसीडर कर सकते हो। अब बात करता हूं रेनो की Kiger पे।
यार देखो Kiger में ग्राउंड क्लियरेंस ज्यादा है, ज्यादा ग्राउंड क्लियरेंस एक इस गाड़ी के लिए एडवांटेज है। दूसरा, गाड़ी में अगर मैं बात करूं ना, मल्टीपल इंजन ऑप्शन है, आपको टर्बो इंजन भी मिल रहा है, एएमटी ट्रांसमिशन भी मिल रहा है, सीवीटी भी मिल रहा है। तो एक ये एक प्लस पॉइंट है। अगर आप Renault Kiger पोर्टफोलियो पे आ रहे हो ना, तो आपके पास में सीवीटी इसका सबसे बढ़िया एक प्लस पॉइंट हो जाएगा, आपके पास में टर्बो इंजन आपको मिल जाएगा। और इस वेरिएंट में मेरे को अच्छा क्या लगा, मेरे को अच्छा इस वेरिएंट में ये लगा कि Base Variant से डीआरएल हमें देखने को मिल रहे हैं, दूसरा ओआरवीएम हमें ग्लॉस फिनिश में देखने को मिल रहे हैं विद साइड टर्न इंडिकेटर। तो ये गाड़ी ना एक ऐसे बंदे के लिए परफेक्ट कार है जो कि टीयर टू टीयर थ्री सिटी में रहता है और जॉब करता है दिल्ली एनसीआर या मेट्रो सिटी में। सैटरडे संडे अपने फैमिली के साथ जाता है, तो थोड़ा जिस भी जगह पे वो जाते हैं थोड़ा वो रफ रोड है, तो गाड़ी के लिए एक एडवांटेज है। पहिए व्हील का साइज ज्यादा है, ग्राउंड क्लियरेंस ज्यादा है, तो बेटर आपको कॉन्फिडेंस दे सकता है ड्यूरिंग द रफ रोड. साथ ही साथ हाईवे पे भी अगर मैं बात करूँ ना, तो यस, इसके अंदर ये जो नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है, जिस हिसाब से कार का एरोडायनामिक है, काफी बेहतर हाईवे पे ये गाड़ी परफॉर्म करेगी। मैंने इससे पहले भी Renault Kiger का ड्राइव Review बना रखा है, एक बार वो भी जाके जरूर कंसीडर करना। साथ ही साथ अगर आप न्यूक्लियर फैमिली में रहते हो, आपकी पांच जनों मतलब तीन जनों की फैमिली है, चार जने हैं, तो भी परफेक्ट ऑप्शन ये आपके लिए होने वाला है। बूट स्पेस इस गाड़ी का सबसे अच्छा एडवांटेज है। दूसरा, टेंटेटिवली साढ़े सात लाख के आसपास अगर आप ऑन रोड पे इस गाड़ी को ले रहे हो, भाई फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल रही है। इस प्राइस पे इससे बेटर वैल्यू फॉर मनी आपको कोई नहीं दे सकता। दोबारा मैं बात करता हूं निसान मैग्नाइट की। देखो आज निसान जो चल रहा है ना, वो सिर्फ एक ही गाड़ी पे चल रहा है, आपको वो इतना लॉन्ग टर्म पे रिलायबिलिटी नहीं दे पाएगा जितना रेनो दे पाएगा। तो बेटर है कि रेनो के साथ में आपको जरूर आना चाहिए। यही था मेरी तरफ से एक शॉर्ट कंक्लूजन इन दोनों गाड़ियों का।
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त वरुण त्यागी, रेनो Ghaziabad से सेल्स हेड। अगर आपको रेनो से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए या बेस्ट डील चाहिए या स्टॉक के कोई भी आपको कंफ्यूजन है तो मेरे से कॉल कीजिए। मेरा नंबर है nine eight one eight double four six nine six three. आपका दोस्त वरुण त्यागी।
खत्म करते हैं वीडियो को। That's all for my side. Thank you so much for watching. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो यस, इसको सब्सक्राइब करें, प्लस शेयर करें इस वीडियो को।